आपका दिमाग क्या क्या कर सकता आप सोच भी नहीं सकता है आपके दिमाग की इतनी सक्ती होती है आप जो भी सोते वक्त सपने लेते हो वो केवल आपका दिमाग अपने बल पर उस सपने को पूरा कर सकता है जो आप चाते हो उसे आप हकीकत में पा सकते हो जो आपकी सोच है वो सोच आपकी सच में बदल सकती है। आपका दिमाग दो पार्ट में डिवाइड होता है। कॉंसियस माइंड, सब कॉंसियस माइंड, चेतनमन और चेतनमन। चेतनमन वो है जो मन हम किसी चीज को सोचते हैं या फिर कोई डिसीजन लेते हैं। ऐसी प्रोसेस को कंट्रोल हमारा चेतनमन करता है। अव चेतनमन हमारा जैसे हमारी बावना, आदत, विश्वास, सोच को कंट्रोल करता है। देखा जाए तो यही सब चीजे हमारी जीवन को अच्छा बना सकती हैं। सोचो हमारी आदत है हम हर रोज जल्दी उठते हैं लेकिन जिसकी भी आदत नहीं होती वो वेक्ती सुवे उठना बहुत मुश्किल सोचेगा इससे ये बात निकल कर आती है जो काम हम हर रोज करते हैं वो हमारी आदत बन जाती है और ना ही वो काम हमें मुस्की लगता है ये सब डिपेंड हमारे ब्लीव पर करता है conscious mind हमारे दिमाग का केवल 10% यूज करता है लेकिन सब conscious mind हमारे दिमाग का 90% यूज करता है इससे तो आप समझ गए होंगे अव चेतन मन की पावर कितनी है लेकिन इसका इस्तमाल कैसे करना है कुछ लोगों को यह पता नहीं होता जो लोग केवल चेतन मन का इस्तमाल करते हैं वो व्यक्ति अपनी जिनकी में सफल नहीं बन पाते ही। लेकिन जो लोग अवच रेतन मन का इस्तमाल करते हैं उनका दिमाग और हटकर मिलेगा। और वो कुछ-कुछ नई चीजों में लगे रहते हैं। अब हम conscious mind की तरफ चलते हैं। Mind को लेकर काफ़ी रिसर्च वीगानी करते रहते हैं। लेकिन सबसे बड़ी रिशर्च तो तब हुई जब एक ही बिँमारी वाले लोगों को दो अलग हिस्सों में डिवाइड कर दिया। एक हिस्से वाले लोगों को सही दवई दिया। और दूसरी तरफ उन दूसरे हिस्से वाले लोगों को सिर्फ दवाई के नाम पर एक सुगर की कैंडी दी लेकिन वो कैंडी बिल्कुल दवाई के रूब में थी जब उस कैंडी को लोग खाएं तो ये लगे कि वो दवाई है एक महीने बाद विगैनिकों ने उनके सिरीर का टेस्ट किया जिसमें पाया गया कि दोनों हिस्से वाले लोगों की विमारी ठीक हो गई है इससे ये पता चला कि दवाई के साथ आपका दिमाग में ये बात बैठ जानी चाहिए कि जो दवाई आप ले रहे हैं उस दवाई से आप ठीक हो जाएंगी वहीं दूसरी तरफ अगर हम अवचे तनमन की बात करें तो एक्जाम्पल के तौर पर आप सोचो कल आपका एक्जाम में उस एक्जाम की आपने अच्छे तरीके से तेहरी कर रखी है लेकिन जब आप एक्जाम में बैठते हो तो आपके दिमाग में अजीब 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 बात आती है जैसे अगर मैं इस एक्जाम में फैल हो गया तो अगर मेरे इस एक्जाम में अच्छे माक्स नहीं आए तो इस तरह के ख्याल आपके दिमाग में आते रहते हैं लेकिन अगर आपको एक्जाम में कम आता है लेकिन आपका माइंड आपको कहता है आपका एक्जाम आज अच्छा जाएगा तो आप इस बात को समझ पाओगे जिसको एक्जाम में आपसे जादा आता था लेकिन उसके मन मे चेतनमन का इससे ये बात परूफ हो जाती है जैसा सोचते हो वैसा ही करते हो ये तो सिर्फ एक एक्जामपल था लेकिन ऐसी कई चीज़े होती है जो हम डेली लाइफ में करते हैं काम परते एक वैक्ति करता है लेकिन यहां यह निर्बर करता है उस काम को करता कैसे है अगर कोई भी वैक्ति किसी भी काम को नेगेटिव सोच रख कर करता है उस काम में वो वैक्ति कभी भी सफल नहीं बन पाएगा लेकिन उसी काम को कोई भी वैक्ति अगर पोजिटिव सोच रख कर करता है उस काम में वो वैक्ति जरूर सफल हो जाएगा ये सिर्फ बाते हमारे दिमाग पर निरुबर करती है हमारा दिमाग सोचता किस तरह है इसे तो आप समझी गए हूंगे हमारे दिमाग की पाउर कितनी है हम अपने दिमाग को किसी भी दिसा में डाल सकते हैं सब conscience mind का इस्तमाल हम कैसे कर सकते हैं जैसे हमारे सरीर में सुबह सबसे ज़यदा energy होती है उसे परकार रात को अव चेतनमन की उर्जा और ज़यदा बढ़ जाती है चेतनमन जब आपका अनक्टिव होता है तो इसकी उर्जा को हम और ज़यदा बढ़ा सकते हैं अब आप यही सोच रहे होंगी आखिर कब हमारे सरीर में चेतनमन अनेक्टिव हो जाता है और वो समय सोने से 5 मिनट पहले है सोने के 5 मिनट पहले अव चेतनमन के पास आपके सरीर का सारा कंट्रोल आ जाता है अब चेतन मन आपका नहीं सोता वो आपको अजीब अजीब सपने दिखाता रहता है सोने के 5 मिनट पहले हमें नेगिटिव बातों को बूल जाना है और हमें पॉजिटिव बातों को ही सोचना है हमें सोचना है आनेवाला दिन हमारा अच्छा आएगा मुझे कल सुबह उठकर यह काम करना है और एक दिन इस कामे जरूर सफलो कर दिखाना है तो आप जब सुबह उठकर उस कामे लग जाओगे तो एक दिन उस कामे जरूर सफलो पाओगी तो फाइनली आज की वीडियो यहीं तक थी अगर आपको ये वीडियो पसंद आई और कुछ नया सीख मिली हो तो पहले लाइक कर देना चैनल को सुब्सक्राइब कर देना ऐसी वीडियो के लिए थैनेवाद